वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ जो आपके कैपिटल रिक्वायरमेंट को बहुत कम कर देगा, जिससे आप एनएसई फ्यूचर्स और एमसीएक्स फ्यूचर्स में बहुत ही कम कैपिटल के साथ Trade कर पाएंगे। अगर हम एनएसई फ्यूचर्स के बारे में बात करें तो आप एक लॉट Nifty, Bank nifty या फिर एसजीएक्स Nifty सिर्फ छः हज़ार रुपये में Trade कर पाएंगे। वैसे ही अगर हम एमसीएक्स फ्यूचर्स के बारे में बात करें तो आप एक लॉट क्रूड ऑयल, कॉपर या फिर नेचुरल गैस सिर्फ चार हज़ार रुपये में Trade कर सकते हैं। वैसे ही गोल्ड और सिल्वर का एक लॉट आप दस हज़ार रुपये में Trade कर सकते हैं। आज की तारीख में Nifty का एक लॉट Trade करने के लिए आपको कम से कम एक लाख रुपए का कैपिटल चाहिए होता है। वैसे ही Bank nifty का एक लॉट Trade करने के लिए आपको कम से कम दो लाख रुपए का कैपिटल चाहिए होता है। और ठीक वैसे ही एक लॉट क्रूड ऑयल का Trade करने के लिए आपको कम से कम एक लाख साठ हजार रुपए का कैपिटल चाहिए होगा। तो अगर हम एक रिटेल Trader के नज़रिए से देखें तो ये कैपिटल रिक्वायरमेंट्स का जो डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा है। आई I mean mean, एक लाख या फिर दो लाख दे के Trade करने और चार हज़ार या फिर छः हज़ार दे के Trade करने में काफ़ी फ़र्क होता है, राइट? स्पेशली आपके और मेरे जैसे रिटेल ट्रेडर्स के लिए। सो, यही ऑफर मैं आपको देना चाहता हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो स्क्रीन पे दिए गए कॉन्टैक्ट्स पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, HighYieldTradings में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आपने अक्सर सुना होगा मुझे बोलते वक्त कि आ, बोलते हुए कि टेक्निकल्स यूज किया करो। अगर आपको पता है कि प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस कैसे किया जाता है चार्ट्स पे तो Trading आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, आप बहुत आसानी से पैसे निकाल सकते हो मार्केट से। बट सवाल यहाँ पे ये है कि हम लोग को पता कैसे चले कि कौन सा टेक्निकल हम लोग को यूज करना है। सही टेक्निकल फाइंड आउट करने का, सही टेक्निकल ढूंढने का तरीका क्या होता है? आई I mean mean, अगर आप कोई Trader हो जो टेक्निकल एनालिसिस पे Trading करते हैं तो आप कैसे Trading करते हो, आप कैसे डिसाइड करते हो कि कौन से टेक्निकल्स आपके चार्ट पे यूज हो, राइट? सबसे पहला चीज तो आपको ये करना है कि आपको जानना है कि कौन सा टेक्निकल यूज करना है। एक बार आप ढूंढ लो कौन सा टेक्निकल यूज करना है, चाहे वो कोई भी इंडिकेटर हो या ऑसिलेटर हो। एक बार आप जान लो कि हाँ मुझे इस इंडिकेटर को यूज करना है मेरे चार्ट पे, तो उसके बाद आता है बैक टेस्टिंग। आप उसको बैक टेस्ट करते हो। उसके बाद बैक टेस्टिंग अगर अच्छा जाता है तब आप उसको अपने चार्ट्स पे लाते हो। और उसके बाद अगर आपको दिखता है कि हाँ ये टेक्निकल या फिर ये इंडिकेटर मुझे eighty percent of the time या फिर eighty five percent of the time मुझे Profit बना के दे रहा है, तभी आप फाइनलाइज करते हो कि ओके मैं ये इंडिकेटर अपने चार्ट पे यूज करूंगा हमेशा के लिए।
और उसके बाद आप और भी डिग करते हो, आप और भी खोदते हो कि और क्या अच्छा किया जा सकता है इस इंडिकेटर के साथ, राइट। तो ये एक प्रोसीजर होता है एक पर्टिकुलर इंडिकेटर या फिर एक पर्टिकुलर टेक्निकल को सिलेक्ट करने का, राइट। तो जो बंदे हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो इसी पॉइंट पे आके अटक जाते हैं कि भाई हम लोग को सारे टेक्निकल्स के बारे में पता तो है कि हाँ ये टेक्निकल ये करता है, ये इंडिकेटर ये करता है, ये ऑसिलेटर ये करता है, बट हम लोग को ये समझ में नहीं आ रहा है कि हम लोग कौन सा टेक्निकल सिलेक्ट करें अपने चार्ट में यूज करने के लिए। तो इस वीडियो में हम लोग एग्जैक्टली उसी के बारे में बात करने वाले हैं। और एक चीज मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि इस वीडियो में मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं होगा कि मैं आपको सारे टेक्निकल्स एक्सप्लेन करूं। तो मैंने क्या सोचा हुआ है कि मैं सिर्फ एक इंडिकेटर को एक्सप्लेन करूंगा जो कि बहुत ही स्ट्रांग है। अगर आपको पता होगा उसको कैसे अच्छे से यूज करना है तो आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हो उससे, ठीक है। तो मैं मूविंग एवरेजेस के बारे में बात कर रहा हूं, चाहे वो सिंपल मूविंग एवरेज हो या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो, उससे हम लोग को कोई फर्क नहीं पड़ता। इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप एक सही मूविंग एवरेज कैसे सिलेक्ट करोगे अपने चार्ट्स में यूज करने के लिए, ठीक है। आई होप ये क्लियर है। पॉइंट नंबर टू ये है कि आ, मैं आपको ये बता दूं कि जो भी चीजें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो Intraday Trading के लिए नहीं है। आप उसको स्विंग Trading में यूज कर सकते हो या फिर पोजिशनल Trading में यूज करते हो कर सकते हो, पर Intraday Trading में उसको यूज मत कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि Intraday Trading में वो पूरा टेक्निकल एनालिसिस जो है वो पूरा अलग लेवल का ही होता है, उसमें सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है, ठीक है। तो Intraday या फिर Day Trading का टेक्निकल एनालिसिस जो है होता है वो पूरी तरह से अलग होता है। पर अगर फिर भी आपको अगर लगे कि जो भी मैं इस वीडियो में बोल रहा हूं आप किसी तरह से उसको रिलेट कर सको Day Trading के साथ या फिर Intraday Trading के साथ, तो आप बिल्कुल आप जाके यूज कर सकते हो उसको Intraday Trading में भी, ठीक है। टेस्ट करने में क्या जाता है, आप Trade मत कीजिएगा, टेस्ट करो। लाइव सेशंस, लाइव मार्केट, जब मार्केट लाइव हो उसमें टेस्ट कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि हाँ सही काम कर रहा है तो उसको यूज करो पैसे कमाने के लिए, उसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। तो take it as a disclaimer कि जो भी चीजें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं मोस्टली आप उसको स्विंग Trading या पोजिशनल Trading में ही यूज कीजिए, Intraday Trading में यूज मत कीजिए, ठीक है। तो अभी हम लोग चलते हैं चार्ट पे सबसे पहले, ठीक है। तो ये है Nifty का वन डे चार्ट, ओके। और लेफ्ट हैंड साइड में जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने चार मूविंग एवरेजेस ऑलरेडी प्लॉट किया हुआ है जो कि हिडन है, ठीक है। 10 SMA, 20 SMA, 50 SMA और 100 SMA। पॉइंट नंबर वन ये है कि क्योंकि मैंने ये चार SMAs यहाँ पे प्लॉट किए हुए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको उसी SMA में ही Trade करना है।
ठीक है, ये बस एग्जाम्पल के वजह से मैंने ये चार एसएमए लिए हुए हैं। ये चार एसएमए बहुत फेमस हैं इसलिए मैंने लिए हुए हैं चीजें एक्सप्लेन करने के लिए। नाउ वो मैंडेटरी नहीं करता है कि आपको इसी चारों में से ही कोई यूज करना है। आप अगर देख रहे हो कि सेवन एसएमए काम कर रहा है आपके लिए तो वो यूज कीजिए। अगर आप देख रहे हो कि फोर्टी एसएमए काम कर रहा है या फिर थर्टी एसएमए काम कर रहा है या फिर ट्वेंटी फाइव एसएमए काम कर रहा है, कोई भी नंबर काम कर रहा है तो आप उसको यूज करो। ठीक है, पॉइंट यह है इस वीडियो का कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि कैसे आप एक राइट एसएमए चूज करोगे। मैं आपको ये नहीं बता रहा हूं कि आपको ये ये एसएमए ही, एसएमए ही Trade करने हैं। ठीक है, क्लियर हो गया? That is point number one. Now जब हम लोग एसएमए, सॉरी, जब हम लोग मूविंग एवरेज, एवरेजेस के बारे में बात करते हैं तो ये बहुत जरूरी हो जाता है कि हम लोग को सबसे पहले तो एक मूविंग एवरेज सिलेक्ट करना है जिसको हम यूज करेंगे Trading के लिए। ठीक है, तो वो मूविंग एवरेज सिलेक्ट करने के लिए या फिर शॉर्टलिस्ट करने के लिए या फिर फाइनलाइज करने के लिए हम लोग को कुछ पॉइंट्स की जरूरत, पॉइंट्स का जरूरत होगा। ठीक है, और या फिर आप बोल लीजिए कि हम लोग को दो रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। ठीक है, रूल नंबर वन ये है कि जब भी आप कोई मूविंग एवरेज फाइनलाइज कर रहे हो, आपको ये ध्यान में रखना है कि वो मूविंग एवरेज प्राइसेस को ज्यादा बार टच नहीं कर रहा होगा। ठीक है, दूसरा रूल यह है कि जब भी आप कोई मूविंग एवरेज फाइनलाइज कर रहे हैं यूज करने के लिए Trading के लिए, आपको ये ध्यान में रखना है कि वो मूविंग एवरेज प्राइसेस से ज्यादा दूर भी ना हो। ठीक है, ये दोनों रूल्स हैं। अभी हम लोग ये चारों मूविंग एवरेजेस को प्लॉट कर देते हैं चार्ट पे। ठीक है, तो मतलब पहला पहला थॉट क्या आ रहा है कि भाई मैं इसको Trade कैसे करूं, इन चारों मूविंग एवरेज को मैंने प्लॉट तो कर दिया पर इसको Trade कैसे करूं, मैं एंट्री कहां लूं। ठीक है, तो सोचो कि आप कोई एक स्टॉक है जो कि ऊपर जा रहा है, ठीक है, हायर हाई हायर लोज बनाया जा रहा है और आप उसमें बाय पोजीशन इनिशिएट करना चाहते हो, तो आप वो बाय पोजीशन कहां पे इनिशिएट करोगे? यहां पे करोगे, राइट? यहां पे या फिर यहां पे या फिर यहां पे। क्यों? क्योंकि ये सब रिट्रेसमेंट लेवल्स हैं। आप अपना Trade यहां पे कभी भी इनिशिएट नहीं करोगे, यहां पे भी नहीं करोगे, यहां पे भी नहीं करोगे, राइट? क्योंकि ये गलत होगा। आप अगर एक बाय Trade इनिशिएट करना चाहते हो तो जब प्राइसेस अपने हाइज पे हो उस पे आप कभी बाय Trade इनिशिएट नहीं करोगे, राइट? आप हमेशा वेट करोगे कि ओके अब ये स्टॉक ऊपर जा चुका है, उसको रिट्रेस होने दो, रिट्रेस होने के बाद जब उसको सपोर्ट मिलेगा और फिर वो ऊपर जाने लगेगा तब मैं बाय Trade इनिशिएट करूंगा, राइट? तो वो सारे पॉइंट ये है, ये, ये और ये।
राइट। इन्हीं तीन पॉइंट, इन्हीं तीन पॉइंट्स पे ही आप बाय Trade इनिशिएट करोगे। नाउ अभी आप चार्ट पे देखो, चार्ट पे आपको क्या नजर आ रहा है, कहां पे आप बाय Trade इनिशिएट करोगे? जब आप Candlesticks को मूविंग एवरेज के साथ कंबाइन करके आप मुझे बोलिए कि इसमें आप कैसे Trade कर सकते हो, आप नहीं कर सकते Trade, राइट। तो अभी हम लोग रूल्स पे आते हैं। रूल नंबर वन क्या था कि कोई भी जो भी एसएमए हम लोग सिलेक्ट करना चाहते हैं, we have to make sure कि वो एसएमए प्राइसेस को ज्यादा बार टच नहीं करना चाहिए। तो इन चारों मूविंग एवरेजेस में से आपको क्या लगता है कि कौन सा मूविंग एवरेज सबसे ज्यादा बार प्राइसेस को टच कर रहा है? आप देखते ही बोल सकते हो कि वो टेन मूविंग एवरेज है, ये लाल वाला, रेड वाला, राइट। अभी मैं बाकी सबको हाइड करता हूं एक मिनट, राइट। ये टेन मूविंग एवरेज है जो प्राइसेस को सबसे ज्यादा बार टच करता है, और क्योंकि ये प्राइसेस को सबसे ज्यादा बार टच कर रहा है, हम लोग को सही सपोर्ट एरिया नहीं मिल रहा है, राइट। ये एक सपोर्ट है, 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 ये, ये, ये सारे सपोर्ट हैं, पर हम लोग उसको इनिशिएट नहीं कर सकते टेन मूविंग एवरेज के साथ, क्योंकि ये सारे सपोर्ट मूविंग एवरेज के नीचे हैं। सो, मैं इस टेन एसएमए को डिस्क्वालीफाई करता हूं, I am not interested, right. तो रीजन है, राइट, आई मीन मैं सिर्फ, uh, आपको ये नहीं बता रहा हूं कि मुझे टेन एसएमए पसंद नहीं है इसलिए मैं उसको रिजेक्ट कर रहा हूं, मैं आपको एक लॉजिकल रीजन भी दे रहा हूं कि मैं उसको रिजेक्ट क्यों कर रहा हूं, ठीक है। तो हम लोग टेन एसएमए को रिजेक्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत बार Candlesticks या फिर प्राइसेस को टच कर रहा है, और क्योंकि वो बहुत बार प्राइसेस को टच कर रहा है, हम लोग को एक सही, अ, सपोर्ट जोन या फिर सपोर्ट एरिया या फिर सपोर्ट प्राइस पॉइंट नहीं मिल रहा है अपना बाय Trade इनिशिएट करने के लिए, ठीक है। इसलिए हम लोग टेन मूविंग एवरेज को कैंसिल करते हैं, हटाते हैं चार्ट से। अभी पॉइंट नंबर टू पे आते हैं। रूल नंबर टू, अगर आपको याद हो, रूल नंबर टू ये है कि जो भी मूविंग एवरेज आप सेलेक्ट कर रहे हो, आपको मेक श्योर करना है कि वो मूविंग एवरेज प्राइसेस से ज्यादा दूर ना हो। तो अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड एसएमए प्लॉट करता हूं तो आपको क्या लगता है, देखते ही आप बोल सकते हो ना कि ये प्राइसेस से बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा दूर है। ये देखो, इस सपोर्ट से मूविंग एवरेज का फर्क देखिए, बहुत ज्यादा है, राइट। जो गैप है वो बहुत ही ज्यादा है। आप कैसे Trade कर सकते हो? अगर आप हंड्रेड मूविंग एवरेज को लेकर Trade करोगे तो आपके एंट्रीज गलत होंगे, और सेकेंडली आपके स्टॉप लॉसेस बहुत ज्यादा होगा, आपका स्टॉप लॉस प्राइस जो है वो बहुत ज्यादा होगा। तो देयर इज नो पॉइंट कि आप हंड्रेड एसएमए को लेकर Trade करो। सो इन दिस केस मैं हंड्रेड एसएमए को भी रिजेक्ट कर रहा हूं, ठीक है। और अभी हम लोग बाकी हैं सिर्फ ट्वेंटी एसएमए और फिफ्टी एसएमए के साथ, ओके। मुझे दोनों को प्लॉट करने दीजिए और आप इसको देख के बोलिए कि आपको क्या लगता है कि कौन से मूविंग एवरेज को प्राइसेस सबसे ज्यादा बार रेस्पेक्ट कर रहे हैं।
ट्वेंटी वाला या फिफ्टी वाला? अनडाउटेडली ट्वेंटी वाला, क्योंकि फिफ्टी वाले को मैं रिजेक्ट कर दूँगा क्योंकि रूल नंबर टू के वजह से। और रूल नंबर टू क्या है कि जो मूविंग एवरेज है वो प्राइसेस से ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं ट्वेंटी एस एम ए को छुपा देता हूं, हाइड कर देता हूं, तो देखिए यहाँ पे सपोर्ट और प्राइसेस का डिफरेंस बहुत ज्यादा है। Price support, price support, price support, बहुत ज्यादा है डिफरेंस, राइट। तो आपका एंट्री भी गलत होगा, आपके स्टॉप लॉसेस भी ज्यादा होंगे और कोई पॉइंट नहीं बनता है, कोई Trade बनता ही नहीं है, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन बाकी है हम लोग के पास, वो है twenty S M A, right. So twenty S M A को प्लॉट करते हैं और फिफ्टी को हाइड करते हैं। अब देखिए, दिस इज वेरी डिसेंट, ये बहुत ही डिसेंट चार्ट है जहां पे प्राइसेस ट्वेंटी एस एम ए को काफी बार रिस्पेक्ट कर रहा है, ठीक है। यहां पे रिस्पेक्ट किया, यहां पे भी रिस्पेक्ट किया और डिफरेंस भी बहुत कम है। यहां पे भी रिस्पेक्ट किया, डिफरेंस भी बहुत कम है। यहां पे भी रिस्पेक्ट किया, यहां पे भी रिस्पेक्ट किया, यहां पे भी रिस्पेक्ट किया, राइट। सो अनडाउटेडली ट्वेंटी एस एम ए जो है वो मेरे को ज्यादा अच्छा ट्रेड्स देगा, ठीक है। So this is the reason कि मैं ट्वेंटी एस एम ए को सिलेक्ट करूंगा, ना कि टेन या फिर फिफ्टी या फिर हंड्रेड एस एम ए को। आई होप कि आपको समझ में आ गया कि मैं क्या एक्सप्लेन करना चाहता हूं यहाँ पे। आई होप कि आपको ये भी समझ में आ गया कि आपको कैसे सिलेक्ट करना है मूविंग एवरेजेस। ओके, नाउ और एक बात मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि हम लोग यहाँ पे सिर्फ मूविंग एवरेजेस के बारे में ही बात कर रहे हैं। अगर आप कोई Trader हैं जो पिवट पॉइंट्स यूज करते हैं या फिर कोई और टेक्निकल्स यूज करते हैं, मान लो कि चलो पिवट पॉइंट भी यूज करते हो, तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, स्टैंडर्ड पिवट पॉइंट्स यूज करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। आप बहुत सारे अलग-अलग तरह के भी पिवट पॉइंट्स हैं, आप उनको भी यूज कीजिए। आप उनके पैरामीटर्स को चेंज करके देखो कि कौन सा पैरामीटर सबसे ज्यादा बार रिस्पेक्ट किया जा, कौन सा पैरामीटर सबसे ज्यादा बार काम कर रहा है। ओके, प्राइसेस जो हैं, जो प्राइस एक्शन है, वो किस पैरामीटर पे सबसे ज्यादा बार सपोर्ट ले रहे हैं या फिर सबसे ज्यादा बार रेजिस्टेंस फेस कर रहे हैं, आप वैसे सिलेक्ट करोगे। डिफॉल्ट चीजों को यूज मत कीजिए, ठीक है, क्योंकि डिफॉल्ट चीजों को यूज करोगे तो वो किसी काम के नहीं होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, चाहे वो सुपर ट्रेंड भी हो। सुपर ट्रेंड का डिफॉल्ट क्या होता है, सेवन थ्री होता है शायद, आई एम सॉरी अगर गलत हूं तो, पर मेरे जहां तक मुझे याद है सुपर ट्रेंड का डिफॉल्ट वैल्यू जो है होता है सेवन थ्री होता है। आप सेवन थ्री को लेकर Trade मत करो, आप चेंज करो उस वो दोनों पैरामीटर्स जो हैं उन दोनों को अच्छे से बहुत बार चेंज करके देखो कि कहाँ पे फेल हो रहा है प्राइस एक्शन, कहाँ पे ज्यादा बार, अ, काम कर रहा है प्राइस एक्शन, उसके हिसाब से आप सिलेक्ट करो कि, अ, थ्री और सेवन के बदले मैं और क्या रख सकता हूँ।
ठीक है, आप बैक टेस्टिंग ऐसे करना चाहिए, ना कि आप सिर्फ डिफॉल्ट वैल्यूज लेके आप Trade में घुस जाओ और मोस्ट ऑफ द टाइम आपका स्टॉप लॉस हिट हो और फाइनली आप बोलो कि टेक्निकल एनालिसिस तो काम ही नहीं करता है भाई। ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं। ठीक है, now coming back to the topic, ये है तरीका जिससे हम लोग पता लगा सकते हैं कि कौन सा मूविंग एवरेज सबसे अच्छा काम करेगा हमारे चार्ट्स पे। नाउ इसका और एक चेहरा भी है, ठीक है, वो चेहरा ये है कि अभी हम हम लोगों ने इस Nifty चार्ट पे देखा कि 20 एसएमए जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, पर अगर यही 20 एसएमए मैं किसी और चार्ट पे डाल के देखूं, जैसे कि Bank nifty हो गया या फिर क्रूड ऑयल हो गया या फिर कैश सेगमेंट हो गया, क्या ये 20 एसएमए सेम तरह से काम करेगा? आंसर ना है। 20 एसएमए क्योंकि 20 एसएमए Nifty के चार्ट पे अच्छे पे अच्छे से काम कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि 20 एसएमए Bank nifty के चार्ट पे भी अच्छा काम करेगा। ठीक है, तो मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूं Bank nifty का भी चार्ट। ठीक है, और सेम एक्सप्लेनेशन। ठीक है, चारों मूविंग एवरेजेस यहाँ पे हैं, चारों को प्लॉट कर देते हैं, राइट। ये देखते ही 100 एसएमए को हम लोग रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि वो प्राइसेस से बहुत ज्यादा दूर है, अच्छा एंट्री नहीं मिलेगा और स्टॉप लॉसेस भी ज्यादा होंगे। ठीक है, तो 100 SMA is out of scope. 10 SMA अगर हम लोग रूल नंबर वन फॉलो करें तो 10 एसएमए एक ऐसा एसएमए है जो प्राइसेस को बहुत ज्यादा बार टच कर रहा है और उसके वजह से हम लोग को सही सपोर्ट एरिया में एंट्रीज नहीं मिल रहे हैं। ये देखिए, ये सारे सपोर्ट एरियाज हैं, सपोर्ट प्राइस पॉइंट्स हैं, पर हम लोग एंट्री नहीं ले सकते क्योंकि ये सारे price points, support price points जो हैं वो 10 एसएमए के नीचे हैं। और वो 10 एसएमए के नीचे क्यों है? क्योंकि 10 एसएमए बहुत बार Candlestick को टच कर रहा है। ठीक है, तो 10 एसएमए भी रिजेक्ट हो गया। अभी हम लोग बच गए 20 एसएमए और 50 एसएमए में। नाउ इन दोनों को देखते ही आपको क्या लगता है कि आपको कौन से वाले एसएमए के साथ जाना चाहिए Bank nifty के चार्ट पे, 20 या 50? वेल, अगर आप मुझे पूछोगे तो मैं 50 के साथ जाऊंगा क्योंकि 20 एसएमए को मैं रूल नंबर वन के हिसाब से रिजेक्ट कर दूंगा। ठीक है, सोचो कि चलिए 50 एसएमए को हाइड करते हैं, 20 एसएमए देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, सेम चीज हो रहा है जो 10 एसएमए के साथ हो रहा था, राइट। 20 एसएमए प्राइस एक्शन को बहुत ज्यादा बार टच कर रहा है, जिसकी वजह से मुझे चांस नहीं मिल रहा है कि मैं बाय Trade इनिशिएट करूं सपोर्ट लेवल्स पे, राइट। ये सारे सपोर्ट लेवल्स हैं, पर क्योंकि ये सारे सपोर्ट लेवल्स 20 एसएमए के नीचे हैं, मैं बाय Trade इनिशिएट नहीं कर सकता, वो गलत होगा। तो एक ही एसएमए बाकी रहता है और वो है 50 एसएमए, राइट। तो 50 एसएमए को लाते हैं और 20 को हाइड करते हैं, और ये दिस इज वेरी क्लियर कि ये एक बहुत ही डिसेंट एसएमए है जो कि जिसको प्राइस एक्शन बहुत ज्यादा बार रिस्पेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो यहां पे अगर देखेंगे ये सपोर्ट लेवल और ये गैप इज डिसेंट इनफ, ठीक है, ये गैप ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। Bank nifty के हिसाब से देखो तो ये गैप कुछ भी नहीं है। और जब भी हम लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में बात करते हैं, जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं, अगर यहाँ पे ये बंदा सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, अगर मैं बोल रहा हूं कि ये यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, 50 SMA is nothing but a support, right. तो अगर मैं बोल रहा हूं कि प्राइसेस यहाँ पे फिफ्टी एस एम ए को सपोर्ट लेके ऊपर जा रहे हैं, तो आप ये आर्ग्यू नहीं कर सकते कि भाई फिफ्टी एस एम ए तो यहाँ पे है, तो यहाँ पे कैसे सपोर्ट ले रहा है, वो आप सवाल नहीं कर सकते। क्योंकि जब हम लोग सपोर्ट के बारे में बात करते हैं उसका मतलब ये नहीं होता है कि सपोर्ट पूरा मतलब फिफ्टी एस एम ए के पास आके उसको टच करके ही ऊपर जाए, ऐसा नहीं होता है लाइव मार्केट में, लाइव सिनेरियोज में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। प्राइसेस सपोर्ट लेवल के काफी पास आके भी ऊपर जा सकते हैं और वो भी वैलिड Trade होते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से ये अच्छा सपोर्ट लेवल है जिस जो रिस्पेक्ट कर रहा है हमारे 50 एस एम ए को, ये अच्छा सपोर्ट लेवल है जो रिस्पेक्ट कर रहा है हमारे 50 एस एम ए को, ये भी अच्छा सपोर्ट लेवल है जो रिस्पेक्ट कर रहा है, ये भी अच्छा सपोर्ट लेवल है जो रिस्पेक्ट कर रहा है, एंड बस प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं। तो इस चार्ट के हिसाब से, ठीक है, इस चार्ट के हिसाब से अगर मैं चारों एस एम एस को कंपेयर करूं, 10, 20, 50 और 100, मेरे हिसाब से 50 एस एम ए जो है वो फिट बैठता है Bank nifty चार्ट पे, ठीक है। तो यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूं कि हर चीज का अपना एक पर्सनैलिटी होता है, चाहे वो Bank nifty हो, Nifty हो, क्रूड ऑयल हो, आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि एक चीज हर एक में काम करे, ठीक है, क्योंकि सबका अपना अपना पर्सनैलिटी होता है, सबका अपना अपना टेम्परामेंट होता है, वोलेटिलिटी, लिक्विडिटी, Volume, बहुत कुछ आते हैं पिक्चर में, तो चीजें तो चेंज होंगी ही। तो उसी हिसाब के, उसी हिसाब से आपको डिसाइड करना है कि कौन सा टेक्निकल कौन से चार्ट पे काम करता है। और एक चीज मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि जो भी टेक्निकल्स मैं फॉलो करता हूं, ठीक है, आप मेरे bank Nifty calls, Nifty calls, crude oil calls, natural gas calls, cash calls, सारे कॉल्स को देख लीजिए। uh, मैं जिस टेक्निकल को यूज करता हूं वो ऑलमोस्ट 95% ऑफ द टाइम सारे सेगमेंट में काम करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वैसा कुछ टेक्निकल चाहिए तो आपको उसी हिसाब से भी काम करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि सेम टेक्निकल, अ, सारे सेगमेंट्स में काम करें तो it is very much possible, पर आपको उतना मेहनत डालना पड़ेगा ढूंढने के लिए कि वो टेक्निकल है क्या। और एक बार आपको वो टेक्निकल मिल गया तो उसके बाद आपको पैरामीटर्स में भी अदल बदल करना पड़ेगा ये देखने के लिए कि कौन सा पैरामीटर को सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट कर रहा है प्राइस एक्शन।
ठीक है, तो, अ, तो यही बात है दोस्तों, अ, यही आपको ध्यान में रखना है। और अ, मैं होप करता हूं कि आपको समझ में आ गया कि अ, मतलब पर्पस क्या था इस पर्टिकुलर वीडियो का और अ, आप कैसे शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं पर्टिकुलर मूविंग एवरेज को एक चार्ट में अप्लाई करने के लिए और उसके बाद उस पर Trade करने के लिए। ठीक है, बात सिंपल है कि जो भी मैंने ये बताया है आपको इस पंद्रह बीस मिनट के वीडियो में, वो आसान तो है नहीं, इतना तो पक्का है, क्योंकि टेक्निकल चूज करना, उसके पैरामीटर्स को चेंज करना, उसके बाद उसको बैक टेस्ट करना, उसके बाद उसको चार्ट्स पे इंप्लीमेंट करके देखना काम कर रहा है कि नहीं, आपको पागल कर देगा। ठीक है, पर सवाल यह है कि आपके पास कोई और ऑप्शन है क्या? आपके पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं, आपको यही करना पड़ेगा। अगर आप सक्सेसफुली इंडिपेंडेंटली Trade करना चाहते हो, अगर आप प्रॉफिटेबल होना चाहते हो, तो आपको इन सारी चीजों से गुजरना ही पड़ेगा। मैंने भी मैं भी गुजरा हुआ हूं, ठीक है, मुझे दो ढाई साल लगे ये सारे पैरामीटर्स फाइनलाइज करने में। जो भी सेटअप मैं फॉलो करता हूं उस सेटअप या फिर उस स्ट्रेटजी को फाइनलाइज करने के लिए मुझे दो ढाई साल लग गए और उसके बाद मुझे रिजल्ट्स भी अच्छे मिल रहे हैं। तो उन दो ढाई सालों का मेहनत जो है वो सब कवर अप हो जाता है जब आप पैसे कमाना लगते हो हर दिन। ठीक है, तो आप करो, आप बस जो काम आपको करना चाहिए आप करो, बाकी सब will be taken care of. ठीक है, पर आप बोलोगे कि मुझे मेहनत ही नहीं करना है, मुझे फोकस ही नहीं डालना है, मुझे कॉन्सेंट्रेट ही नहीं करना है, बस मुझे कोई कुछ बना के सेटअप दे दे और मैं बस Trade करके पैसे कमा लूं, ऐसा नहीं होता है रियल लाइफ में। ठीक है, सो प्लीज मेरे <laughs> मेरे बातों का बुरा मत मानिएगा, ये सब फैक्ट्स हैं जो मैं आपको बोल रहा हूं। और मैं खुद एक Trader हूं जो कि ऑलमोस्ट छः सात आठ साल से Trade कर रहा हूं, तो जो भी मेरा एक्सपीरियंस है ये सारे वीडियोस उसी पे ही बेस्ड है। ठीक है, तो बस यही शेयर करना चाहता था दोस्तों। और अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है, मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है, तो टॉप राइट कॉर्नर में जो आई सिंबल है आप उस पर क्लिक करके मेरा पिछला वीडियो देख सकते हो। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में वो सवाल पूछेगा और मैं श्योरली रिप्लाई करूंगा। और बस आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको मिलता हूं अपने अगले वीडियो में कुछ और नई चीज़ों के साथ जो कि आपको Trade लेने में या फिर Trading सीखने में आ, आ, मदद कर सके। ठीक है, थैंक यू सो मच. और आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एक अच्छा वीकेंड स्पेंड कीजिए। मैं आपको मिलता हूं अपने अगले वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय, धन्यवाद, सी यू ऑल लेटर।